दैनिक भासकर और भारत समाचार के ओफिस पर आई कर विभाग की छापे मारी बहुजन समाट प्राटिक राश्टर दक्ष बैनकुमारी मायवती जी ने कहा यहाँ द्वेश पूर्ण कारवाई इस घटना से 1975 के इमर्जनसी की काली याद आती है जी हाँ दोस्तों मैं हूँ इंजिनर इसनेहा और आप देख रहे है दथी अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजे साथ ही बेल आईकन को प्रेस कर लीजे हमारे वीडियोज को लाइक करें कबेंट करके अपनी प्रतिक्रिया दे और अपने दोस्तों रिष्टिदारों में शेयर करना ना भूले आपको बता दे की कल दैनिक भासकर और भारत समाचार के ऑफिस पर आईकर विभाग की चापे मारी मुंबई, इंदौर, भोपाल, अमदाबाद, लखनव यहां पर हुई थी जिस पर बहुजन समाट पार्टी राष्ट्य अध्यक्ष बेनकुमारी मायवती जी ने ट्वीट करके लिखा की दैनिक भासकर मेडिया ग्रूप व भारत समाचार चैनल पर आईकर की जबरदस चापे मारी प्रथम द्रिष्ट्या द्वेशपुर्ण कारवाई लगती है ज अति दुखद व अति निंदनिया जैसा कि गौर तलब है कि 1975 के इमर्जंसी में मीडिया पर निरंकुष निर्बंध लगाए गये थे ऐसा ही आज 2021 में हो रहा है ऐसा आरोप बहुजन समाट पार्टी की नेत्री बहनकुमारी मायवती जी ने कहा है इस पर आप क्या सोचते ह कमेंट करके जरूर बताएं बने रहें दर्थिंग पर जैभीम जैभाराइं विचारधारा को घरघर तक पहुचाने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दवाना ना भूले